Hello friends, this is Arpit Dubey, welcome to our channel. So friends, आज की वीडियो में हम पर्यावरण अध्ययन का जो है Lesson Plan बनाना सीखेंगे। ये Lesson Plan फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स क्लास तक आप जो है यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये आप जो है अलग अलग क्लासेस में जो है पढ़ाने के लिए, इसके साथ अगर आप D.El.Ed कर रहे हैं या B.Ed कर रहे हैं तो उसमें जो है आप इसको बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप जो है पाठ योजना इस तरह से लिख लेंगे या कोई हेडिंग जैसे भी आपको ठीक ठाक लगती है वो लिखेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर छात्र अध्यापिका यहाँ पर लिखा हुआ है तो आप छात्र अध्यापक अगर हैं तो छात्र अध्यापक लिखेंगे, ठीक है। और इसके नीचे लिखेंगे सब्जेक्ट, जिसमें आप पर्यावरण अध्ययन लिखेंगे। और उप विषय जो आपका टॉपिक होगा ये जैविक कारक हमारा जो है टॉपिक है और इसका Lesson Plan बनाना हम आज सीखेंगे। और ये जो मैं पैटर्न बता रहा हूँ, इस पैटर्न को फॉलो करते हुए आप पर्यावरण अध्ययन का यानी ईवीएस का जो है और Lesson Plan भी तैयार कर सकते हैं। और ये जितने भी टॉपिक मैंने करवा रखे हैं सभी टॉपिक्स बुक में, बुक्स में से उठाए गए हैं, ठीक है। तो इसके अलावा आप जो है क्लास लिखेंगे कि आप फोर्थ क्लास के लिए, फिफ्थ क्लास के लिए या सिक्स क्लास के लिए Lesson Plan बना रहे हैं। टाइम लिखेंगे इसके बाद आप थर्टी फाइव मिनट या फोर्टी मिनट्स, ठीक है, और डेट लिख देंगे। इसके बाद यहाँ पर लिखा गया है विशिष्ट उद्देश्य, लेकिन इससे पहले सामान्य उद्देश्य भी आता है। पहले के Lesson Plan में मैंने भी आपको पहले बताया था कि सामान्य उद्देश्य एक सब्जेक्ट का सभी Lesson Plan में सेम होता है। जैसे ईवीएस पढ़ाने का क्या उद्देश्य है वो आपका सामान्य उद्देश्य है, लेकिन ये जो मैं पर्टिकुलर टॉपिक पढ़ा रहा हूँ जैसे जैविक कारक, इससे बच्चे क्या सीखेंगे, क्या उद्देश्य की प्राप्ति हो गई, ये जो है विशिष्ट उद्देश्य होता है, स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स बोलते हैं। तो सबसे पहले आप लिखेंगे छात्र जैविक कारकों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकेंगे या छात्र जो है जैविक कारकों के बारे में आगे बता सकेंगे। इसके बाद सेकंड पॉइंट में लिखेंगे छात्र जैविक और अजैविक कारक के बारे में बता सकेंगे। थर्ड पॉइंट में आप लिखेंगे छात्र अन्य वस्तुओं तथा अपने आसपास के जीवन व निर्जीव वस्तुओं को पहचान पाएंगे। इसमें जैविक अजैविक में आप समझते हैं कि सजीव और निर्जीव वस्तुएं दोनों आती हैं, तो बच्चे जो है उनको पहचान सकेंगे और इसके साथ साथ अंतर भी कर सकेंगे। तो ये जो है तीन पॉइंट्स आप लिखेंगे। कई कई Lesson Plan में मैंने देखा है कि टीचर कहते हैं फोर टू फाइव पॉइंट जो है विशिष्ट उद्देश्य यानी स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स में लिखने हैं, तो आप उसके अकॉर्डिंग जो है जो टॉपिक्स में चीज़ें कवर हो रही हैं उसको आप यहाँ पर लिख सकते हैं। इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे सहायक सामग्री। सहायक सामग्री में आप लिखेंगे चौक, टेस्टर, श्यामपट्ट, किताब, मॉडल चार्ट आदि। इसके अलावा भी अगर आप कोई चीज़ यूज़ करते हैं टीचिंग के दौरान तो वो भी आप इसमें लिख सकते हैं और उसका चित्र वगैरह बना सकते हैं अपने Lesson Plan में, ठीक है। इसके बाद जो है आप किन मेथड के थ्रू जो है टीचिंग आप करेंगे इस Lesson Plan की, उस मेथड को भी आप पहले लिखेंगे। तो यहाँ पर जो है प्रश्नोत्तर विधि और स्पष्टीकरण विधि का जो है प्रयोग करके इस Lesson Plan को पढ़ाया गया था, ठीक है। तो आप इसको लिखेंगे।
इसके बाद एक और हेडिंग लिखेंगे आप, पूर्व ज्ञान। इसमें बच्चों से जो है आप प्रीवियस नॉलेज टेस्ट करेंगे कि बच्चों को पहले से क्या-क्या चीज़ें पता है और उसके बाद जो है आप टॉपिक को अनाउंस करेंगे। तो पूर्व ज्ञान में आप लिखेंगे छात्र जैविक, अजैविक तथा फसल उर्वरक के बारे में जानकारी रखते हैं। तो यहाँ पर मैंने सामान्य जानकारी नहीं लिखा है तो आप लिख लीजिएगा, ठीक है। तो बच्चों को जो है थोड़ा बहुत जो है, कुछ बच्चों को पता होता है, कुछ बच्चों को नहीं पता होता, तो आप सामान्य जानकारी लिखेंगे, ठीक है, कि बच्चों को जो है इनके बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न में इसमें क्या होता है, छात्र अध्यापक या छात्र अध्यापिका जो है कुछ क्वेश्चन पूछती है और बच्चे जो हैं उसका जवाब देते हैं, ठीक है। तो इसमें आप थ्री कॉलम बना लेंगे, ठीक है, और उसमें फर्स्ट क्वेश्चन छात्र अध्यापक या छात्र अध्यापिका क्रियाएं लिखेंगे और सेकंड कॉल थर्ड कॉलम में लिखेंगे आप छात्र क्रियाएं। उसके बाद आप फर्स्ट क्वेश्चन लिखेंगे, हम अपने खेतों में क्या उगाते हैं। मतलब यहाँ पर टीचिंग के दौरान पूछा जाएगा बच्चों से कि आ, हम बच्चों क्या खेतों में जो है क्या उगाते हैं। तो कुछ बच्चे जवाब देंगे फसल है, सब्जियां हैं। तो जो जो उनके माइंड में होगा प्रीवियस नॉलेज के अकॉर्डिंग वो चीज़ें वो बताएंगे। फिर छात्र अध्यापक या छात्र अध्यापिका क्वेश्चन पूछेगी बच्चों से, फसल किससे तैयार होती है। तो बच्चों से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि फसल जो है किससे तैयार होती है। तो उसमें से कुछ बच्चे बताएंगे कि बीज से तैयार होता है या डायरेक्ट कुछ पौधे लगा दिए जाते हैं उससे भी तैयार हो जाता है फसल, ठीक है। तो जिन बच्चों की जैसी नॉलेज होगी उसके अकॉर्डिंग वो जवाब देंगे। इसके बाद जैविक कारक कौन-कौन से हैं, तो इसमें बच्चे जो है बताएंगे। अगर बच्चों ने बताया कि हाँ जैविक कारक जैसे मनुष्य है, पेड़ है, पौधे हैं, जीव जंतु ये सब हैं, तो अगर बच्चों ने ये सब बताया तो आप जो है उसके अकॉर्डिंग जो है एक क्वेश्चन और पुटअप कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर पुटअप किया गया है। वरना जो है प्रस्तावना प्रश्न में ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन पूछा गया है, जैविक और अजैविक कारक किसे कहते हैं। बच्चों को ऊपर वाले पॉइंट में पता था कि जैविक कारक कौन-कौन से हैं, लेकिन अजैविक कारक जो है बच्चों को यहाँ पर नहीं पता था। तो ये बच्चों के लिए क्या बन गया, समस्यात्मक प्रश्न बन गया। तो ये लिखेंगे आप। इस कॉलम को पूरा होने के बाद ऐसे आप बना देंगे। इसके बाद जो है आप टॉपिक अनाउंस करेंगे कि बच्चों जो है आज हम क्या टॉपिक पढ़ेंगे, तो इसको आप लिखेंगे इस तरह से, छात्रों आज हम जैविक कारक के बारे में विस्तृत रूप से जानेंगे या पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से ही कहिएगा या इस तरह से लिखिएगा कि हम पढ़ेंगे, जिससे बच्चों को ये ना लगे कि बच्चों को कुछ नहीं आता, यानी टीचर के साथ साथ स्टूडेंट्स भी पढ़ेंगे, ठीक है। इसके बाद आप लिखेंगे प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में आप जो है फोर कॉलम बनाएंगे, जिसमें पहला कॉलम होगा क्रम संख्या का, सेकंड कॉलम आप बनाएंगे शिक्षण बिंदु का, और थर्ड कॉलम जो बनाएंगे आप कक्षा कक्ष क्रियाएं, जिसमें आपकी टीचर एंड स्टूडेंट्स दोनों की एक्टिविटी आप इसी में लिखेंगे। और फोर्थ कॉलम आप बनाएंगे मूल्यांकन के लिए। मूल्यांकन मतलब इसमें आप जो है बच्चे को एसेस करने के लिए जो है क्वेश्चन को लिखेंगे कि किस तरह से आप बच्चों को जो है क्वेश्चन पूछेंगे उनके जो है असेसमेंट के लिए, ठीक है।
और ये जो प्रस्तुतिकरण होता है ये बीएड वाले स्टूडेंट्स के लिए अलग बनता है, ठीक है। उनमें जो है सेवन कॉलम वाला जो है बनता है प्रस्तुतिकरण यानी प्रेजेंटेशन, ठीक है, जिसमें टीचिंग मेथड अलग होता है। इसके अलावा स्टूडेंट्स जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो अलग होती हैं, टीचर एक्टिविटीज़ अलग होती हैं, और ब्लैक बोर्ड वर्क जो है उसको अलग से शो करना पड़ता है, ठीक है। तो आपके कॉलेज में जैसा आपको रिकमेंड किया गया है आप उसके अकॉर्डिंग जो है कॉलम्स को बना लेंगे। और बाकी Lesson Plan मैंने बताया ना कि तरीका सब कुछ सेम होता है, बस थोड़ा बहुत जो है डिफरेंस होता है, ठीक है। तो आप जो है इतने ये कॉलम बनाने के बाद जो है सबसे पहले अर्थ लिखेंगे शिक्षण बिंदु में, और छात्राध्यापिका या छात्राध्यापक लिखने के बाद जो है आप लिखेंगे जैविक कारक का जो है अर्थ बताएंगे। तो जैविक कारक में आप लिखेंगे जैविक कारक के अंतर्गत वे सभी जीव जंतु शामिल किए जाते हैं जो पर्यावरण में एक प्रमुख स्थान प्राप्त करते हैं। इतना लिखने के बाद जो है आप एक मूल्यांकन प्रश्न बनाएंगे, ठीक है, यानी असेसमेंट क्वेश्चन बनाएंगे कि जैविक कारक किसे कहते हैं। तो बाद में ये आप क्वेश्चन पुटअप करेंगे बच्चे से पढ़ाने के बाद कि जैविक कारक किसे कहते हैं। तो अगर बच्चे इसका सही सही या ठीक ठीक जवाब देते हैं तो आप आप समझ सकते हैं कि बच्चों को जो है ये टॉपिक ठीक प्रकार से समझ में आ गया है। ये इसके लिए जो है मूल्यांकन क्वेश्चन किया जाता है। और छात्र, मैंने जैस, जैसा कि आपको पहले बताया था कि कक्षा कक्ष क्रिया में ही जो है टीचर एंड स्टूडेंट्स एक्टिविटी आएगा, तो दोनों को आप जो है इंक्लूड करेंगे। तो यहाँ पर छात्र क्रियाओं में क्या लिखेंगे आप, सभी जो है छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। फिर उसके बाद आप शिक्षण बिंदु में लिखेंगे जैविक कारक के प्रकार। जैविक कारक के प्रकार के बाद आप लिखेंगे छात्र अध्यापिका क्या पढ़ाती है, जैविक कारक चार प्रकार के होते हैं। तो ये जो है कक्षा कक्ष क्रियाओं में लिखेंगे और इसमें आप लिखेंगे कि चारों प्रकार बताएंगे। जैसे यहाँ पर बताया गया है सहजीविता, मृतो उपजीविता, परजीविता और सहभोगी जीविता, ठीक है। ये चारों प्रकार जो है आप टीचर स्टूडेंट्स एक्टिविटी में जो है लिखेंगे। और मूल्यांकन का जो क्वेश्चन बनाएंगे आप, जैविक कारक के किसी दो प्रकार के नाम लिखो, ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन बना सकते हैं। या जैविक कारक कितने प्रकार के होते हैं, इस तरह से भी मूल्यांकन क्वेश्चन जो है बना सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे व्याख्या विधि। मतलब इसमें जो है मैं शिक्षण बिंदु में जो है आप लिखेंगे व्याख्या विधि। इसमें आप जो है लेक्चर मेथड का यूज़ करते हुए जो है इस पॉइंट्स को करवाएंगे। तो बीच में आप लिखेंगे teacher and students activity column में लिखेंगे आप कि सहजीविता जो आपस में संबंध रखते हैं और परस्पर लाभ पहुंचाते हैं, ठीक है। तो सहजीविता क्या होती है, इसमें आप ये बताएंगे कि सभी सहजीविता जो आपस में जो है संबंध रखते हैं और परस्पर जो है लाभ पहुंचाते हैं। और मूल्यांकन में, मूल्यांकन वाले कॉलम में आप लिखेंगे, प्रश्न बनाएंगे, सभी जैविक कारक की व्याख्या कीजिए। तो जो ऊपर आपने जैविक कारक लिखे थे उसकी आप जो है व्याख्या भी कर सकते हैं। और अगर मैंने जैसा कि आपको पहले बताया था, ये जो है Lesson Plan आप सिक्स क्लास के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। फिफ्थ क्लास के लिए मैंने इसलिए बना लिया था क्योंकि मतलब बच्चों को जो है इस लेवल तक समझ में आ जाता है, ठीक है।
इसके बाद आप जो है सेकंड पॉइंट जो है एक्सप्लेन करेंगे, जिसमें आप लिखेंगे मृतोपजीविता, जो जीव अन्य पर आश्रित हो, मतलब अन्य चीज़ों पे जो है आश्रित हो। और उसके बाद जो है आप थर्ड पॉइंट परजीविता को एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। ये जो पॉइंट्स होंगे आप जो है टीचर एंड स्टूडेंट एक्टिविटी वाले कॉलम में लिखेंगे, ठीक है। और इसके अलावा आप लिखेंगे छात्र क्या कर रहे हैं, इसमें छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे और लिखेंगे। तो इसे आप पूरी तरीके से भी लिख सकते हैं अगर आपको जो है Lesson Plan बड़ा बनाना है, क्योंकि ऐसा देखा जाता है D.El.Ed में जब Lesson Plan दिए जाते हैं तो कुछ कुछ स्टूडेंट्स जो है शॉर्ट में बनाने की कोशिश करते हैं, खासतौर पर प्राइवेट डाइट वगैरह में, ठीक है। तो आप अगर उसके अकॉर्डिंग बनाना चाहते हैं तो शॉर्ट में ही बना सकते हैं, लॉन्ग में बनाना चाहते हैं तो इसको तरीके से लिखें, ठीक है, कि छात्र जो है ध्यानपूर्वक बातों को सुनते हैं, इस तरीके से, जैसे यहाँ पर डायरेक्टली लिखा हुआ है ध्यानपूर्वक लिखेंगे या ध्यानपूर्वक सुनेंगे, ठीक है। तो ये तरीका है कुछ। और इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे पुनरावृत्ति प्रश्न। पुनरावृत्ति प्रश्न जब आप टीचिंग लर्निंग प्रोसेस कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है, तो उसके बाद लास्ट में आप बच्चों को एसेस करने के लिए बोल कह सकते हैं, या फिर जो है उनको देखेंगे कि कितना उन्हें समझ में आया, तो उसमें आप जो है पुनरावृत्ति प्रश्न पूछेंगे बच्चों से। तो पुनरावृत्ति जो प्रश्न होते हैं वो तीन से चार क्वेश्चन हो सकते हैं, ठीक है। और <clears throat> कोशिश करें इसमें क्या, किसे, कैसे, इस तरह से क्वेश्चन जो है बनाएं आप। तो इसमें जैसे पूछा गया फर्स्ट क्वेश्चन, जैविक कारक किसे कहते हैं। सेकंड क्वेश्चन में आप लिख सकते हैं जैविक कारक के प्रकार बताइए, ठीक है। और जै-, जैविक कारक में कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं, ये भी आप क्वेश्चन बना सकते हैं। परजीविता किसे कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से जो है क्वेश्चन आप पुनरावृत्ति प्रश्न में लिखेंगे। इसके बाद आप लास्ट में एक हेडिंग लिखेंगे गृह कार्य। हर Lesson Plan में जो है होमवर्क एक पॉइंट है, ये डलता ही डलता है, ठीक है। तो गृह कार्य में आप जो है दो से तीन कार्य दे सकते हैं, ज़्यादा कार्य उसमें ना लिखें, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे दिया गया है जैविक व अजैविक कारक का चित्र बनाकर घर से लेके आना है। इसके अलावा सेकंड, सेकंड जो है होमवर्क दिया गया है जिसमें जैविक कारक के प्रकारों की व्याख्या कीजिए, ये बच्चों को जो है होमवर्क में दिया गया है। तो इस तरह से जो है आप जो है ईवीएस का Lesson Plan बना सकते हैं और एक अच्छा Lesson Plan बना सकते हैं, जिससे जो है, अ, टीचर्स भी अच्छे मार्क्स आपको दे सकते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो ख़त्म होती हुई। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा जो है इस वीडियो को लोगों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.